वैसे देखा जाए तो वुमेन्स डे पर साइना नेहवाल जैसी खिलाड़ी की बायोपिक फिल्म का ट्रेलर आना एक परफेक्ट टाइमिंग कही जा सकती है, लेकिन क्या ट्रेलर इंप्रेस कर पाया है? चर्चा करेंगे साइना फिल्म के इस ट्रेलर पर। फिल्म के टीजर में मुझसे एक गलती हुई थी जहां मैंने कहा था कि साइना के पिता का किरदार निभाएंगे परेश रावल, लेकिन ऐसा है नहीं। हालांकि परेश रावल होते तो कुछ और बेहतर देखने को मिल सकता था, बट क्योंकि ट्रेलर देखकर भी लग रहा है कि रियल लाइफ में साइना के पिता से ज्यादा माताजी सपोर्टिव रही थी उनके करियर के लिए, इसलिए शायद उनके पिता के किरदार पर हो सकता है कि मां के कंपैरिजन में कम फोकस किया गया हो, और फिलहाल ट्रेलर देखकर भी यही लग रहा है। एनीवेज, सबसे पहले एक चीज कहना चाहूंगा कि साइना नेहवाल देश की आन बान और शान है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अब जब Bollywood में स्पोर्ट्समैन की लाइफ पर इतनी बायोपिक्स धड़ल्ले से बनती जा रही हैं कि एंटरटेनमेंट के नजरिए से लगता है अब बहुत हुआ। आपको भी ऐसा लगता है तो कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया हमें जरूर दीजिएगा। प्रॉब्लम यह है कि स्पोर्ट्समैन की लाइफ सबकी एक जैसी होती है, लेकिन बायोपिक में थोड़ा ज्यादा मिर्च मसाला डालकर जो बनाए जाने का दस्तूर आ चुका है, हम उससे पक गए हैं। आप खुद अगर हर बायोपिक पर गौर करें तो ज्यादातर में सेम कहानी दिखाई जाती है। बचपन से आसमान छूने की तमन्ना, फिर मां या बाप का खास सपोर्ट मिलता है बच्चे को, और फिर शुरू होती है उसकी अपने खेल में आगे बढ़ने की जर्नी। अब इसमें ट्विस्ट कैसे लाया जाए, तो बीच में आ जाते हैं कोच साहब, जो हर इस तरह की फिल्म में स्ट्रिक्ट होते हैं और एक या दो बार फिल्म में उस स्पोर्ट्समैन की बेइज्जती जरूर करते हैं। लिटरली जैसे ही मैंने ट्रेलर में मानव कौल की एंट्री देखी, मुझे 200% विश्वास हो गया कि अब ये परिणीति को एक ऐसा डायलॉग जरूर बोलेंगे जो चुभने वाला होगा। मतलब मुझे पक्का विश्वास था और आगे ट्रेलर में हुआ भी यही। कोच साहब कहते हैं, साबुन तेल बेचने के लिए मेरी ट्रेनिंग की जरूरत थोड़ी ही है। अब कसम से सेम पैटर्न पर बनी इन सारी स्पोर्ट्समैन वाली बायोपिक बोरिंग फील करने लगी है। एक सीधी सी कहानी को इतना ड्रामेटिक बनाया जाने लगा है कि वो वाकई में बहुत फिल्मी लगने लगती है। क्या इन सब की जरूरत थी? इन सब में जो सबसे फेक चीज जो मुझे टीजर में भी लगने लगा था वो था साइना का चेहरे वाला वो काला तिल या मस्सा, जो भी कहिए। मतलब ऐसा नहीं है कि डायरेक्टर की ये सोच गलत थी, क्योंकि बायोपिक में लीड रोल निभाने वाले एक्टर को उस रियल इंसान जिस पर बायोपिक बन रही है उससे मिलता जुलता दिखाने की कोशिश की जाती है, इसमें कुछ गलत नहीं है। धोनी फिल्म में भी सुशांत सिंह के बाल लंबे रखे गए थे, लेकिन फॉर सम रीजंस इस ट्रेलर में परिणीति के चेहरे पर वो काला निशान बहुत अनरियलिस्टिक सा, फेक सा लग रहा है। वो एक निशान से ऐसा लगता है जैसे इसी तिल से उसे साइना नेहवाल बनाने की जबरदस्ती कोशिश की जा रही है। यकीन मानिए उस तिल के कारण ही ट्रेलर में परिणीता को साइना नेहवाल से कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। मन में तो आ रहा था जैसे ये अमोल गुप्ते प्रेजेंट्स ना होकर ए मोल गुप्ते प्रेजेंट्स है। आप अगर मेरी चॉइस पूछे तो फरहान अख्तर वाला मिल्खा सिंह, सुशांत सिंह की धोनी और प्रियंका चोपड़ा की मैरी कॉम Best बायोपिक्स कही जा सकती है। बाकी इरफान खान वाली पान सिंह तोमर तो अलग ही थी। लेकिन इनके अलावा बहुत सारी बायोपिक्स बनी है जिनको सेम तरीके से एग्जीक्यूट किया गया है। सिर्फ गेम अलग होते हैं वरना ट्रीटमेंट एकदम सेम होता है। हाँ, उनकी मां के किरदार में मेघना मलिक अपना इंपैक्ट जरूर छोड़ती दिख रही हैं, जिसका एक रीजन तो यही है कि उनकी हरियाणवी लैंग्वेज पर पकड़ अच्छी रही है। उनके पिता का किरदार निभाने वाले एक्टर का भी एक्सेंट एकदम बढ़िया लग रहा है, लेकिन प्रॉब्लम परिणीति के हरियाणवी एक्सेंट में है। हरियाणा की पृष्ठभूमि पर अनेकों फिल्में बनी हैं, लेकिन तन्नू वेड्स मन्नू के अलावा वहां के एक्सेंट को कोई दूसरा एक्टर बारीकी से नहीं पकड़ सका है, फिर चाहे वो परिणीति हो या फिर सुल्तान में सलमान खान। हम अक्सर सुनते हैं कि स्पोर्ट्समैन की फिल्म के लिए फलाने एक्टर ने इतने महीने की ट्रेनिंग की, किसी ने क्रिकेट की ट्रेनिंग ली तो किसी ने हॉकी सीखी तो किसी ने बैडमिंटन। अच्छी बात है क्योंकि फिल्म में उन्हें वो गेम दिखाना भी होता है, लेकिन फिल्म मेकर्स को यह बात भी याद रखनी चाहिए कि ये फिल्म है, यहां पर हर डिपार्टमेंट में मजबूत होने की जरूरत है, सिर्फ उस खेल में माहिर करके काम नहीं चलने वाला। सबसे इंपॉर्टेंट चीज उस लीड एक्टर का वहां की लैंग्वेज पर पकड़ जरूरी है, क्योंकि उनके संवाद ही पूरी फिल्म में सबसे ज्यादा सुनने को मिलते हैं। बाकी फिल्म के बहुत कम हिस्सों में उसे गेम खेलते दिखाया जाता है। धोनी फिल्म में अगर सुशांत सिंह धोनी के क्लोज दिखे तो उसका सबसे बड़ा रीजन था उनका बिहारी एक्सेंट, और क्योंकि वो खुद भी बिहार से थे तो उन्होंने उसे अच्छे से निभाया भी। यही चीज पान सिंह तोमर में भी थी। इरफान खान ने बड़ी बारीकी से बिहार की लैंग्वेज पर काम किया था, बट अनफॉर्चुनेटली परिणीति का इसमें हाथ तंग दिखा। हाँ, मैरी कॉम में एक्सेप्शन था, लेकिन फिर वो इसलिए था कि मैरी कॉम बहुत कम Hindi बोलती थी और वो ऐसे राज्य से थी जहां की पृष्ठभूमि पर बहुत कम फिल्में बनी है, लोगों को उधर के बारे में कम पता है। लेकिन हरियाणा, पंजाब, बिहार और उत्तर प्रदेश की पृष्ठभूमि फिल्मों में हजारों बार देखने को मिला है। एनीवेज, कुल मिलाकर सारांश यही है कि ट्रेलर पूरी तरह से एक्सपेक्टेड था कि ऐसा ही कुछ होगा और फिल्म में भी क्या सब होना है ये सब जानते ही होंगे, क्योंकि Bollywood में इस तरह की बायोपिक्स को बिल्कुल सेम तरीके से ट्रीटमेंट दी जाती रही है। वेट कीजिए फिल्म के रिलीज होने का। Have a nice day.